बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अभी रिसेंटली एक बहुत अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ है जिसमें एक नौजवान लड़का गर्दन पे डोर फिरने की वजह से जान की बाजी हार गया और ऑन स्पॉट डेथ हो गई उसकी। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या। इसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं। मेरा जो पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है regarding this, obviously again it melts down to our uh, performance as a nation, as a society, and also the lack of law and order. Uh, यानी कि हम बहैसियत कौम भी इस काबिल नहीं हैं, हम दूसरे का एहसास करना नहीं चाहते और ना जानते हैं किसी का एहसास करना। अभी उसी के आसपास के दिनों की बात थी, मैं अपना बाइक रिपेयर करवाने गया, उसकी ट्यूनिंग करवाने। <clears throat> तो जो लड़का उसकी ट्यूनिंग कर रहा था, अचानक से कहीं से उसको आवाज़ें आई, तो वो मेन रोड पे, जो मेट्रो के साथ साथ जा रही है मेन रोड, उस पे कहीं पे हवा में पतंग कोई कट के आ रही थी, तो लोग जिस तरह इकट्ठे हो जाते हैं, वो जो लड़का था मैकेनिक, वो मेरी बाइक छोड़ के अपनी दुकान में घुसा है, वहाँ से लंबा सारा बांस उठा के और उसने आओ देखा ना ताओ देखा और वो पतंग लूटने चला गया। और मैं उधर खड़ा देख रहा हूँ कि यार मतलब एक दफ़ा तो बल्कि एक बाइक पे एक बंदा जा रहा था, उसके फेस पे भी लगते लगते बची है, उसके चेहरा बचा है उसके डंडे से। तो बहरहाल उसके हाथ तो नहीं आई, लेकिन वो फिर वापस आया और फिर उसने अपना बाकी काम जो है वो किया। I don't know whether it is taken as a sport और व्हाटएवर, लेकिन स्पोर्ट्स की भी ना लिमिट्स भी होनी चाहिए और protective gear should always be there, you know. For example, हमारे लड़के जो हैं वो वन व्हीलिंग करते हैं बग़ैर हेलमेट के, बग़ैर किसी भी सेफ्टी गियर के। कोई भी बाइक उठाई जनाब वालिद साहब की उठा के ये काम शुरू कर दिए, ख़ुद भी गिरते हैं, कुछ ना किसी ना किसी और को भी चोटें लगवाते हैं। फिर आपने करा करना है, आप बिल्कुल अपना शौक़ पूरा करें, लेकिन with protocol, cordon off place हो, अलग से आइसोलेटेड एरिया हो जहाँ पे आप वो कर रहे हो, रश ना हो, कोई ट्रैफिक का आना जाना ना हो, बच्चों का आना जाना ना हो वहाँ पे, और उस जगह पे अपना भी हिफाजत का ख्याल रखें, हेलमेट प्रोटेक्टिव गियर पहन के फिर आप ये शौक़ पूरा करें। बेशक हेलमेट पे कैमरे लगा लें, ठीक है, अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, लेकिन अपनी जान भी और दूसरों की जान भी ख़तरे में डालना।
दूसरा इसका एस्पेक्ट जो बना रहे हैं केमिकल डोर्स, ठीक है, वो इस हद तक धाती तारें जो बना रहे थे एक ज़माने में बहुत ज़्यादा, लेकिन ये वो तो इतनी बारीक सी तार होती है, वो तो मतलब उसने तो किसी का लिहाज नहीं करना ना। जब इस स्पीड पे कई किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार पे जब वो चल रही होती है तो वो it does not differentiate between the targets, कोई भी इसका शिकार बन सकता है। हमें भी सेफ्टी गियर्स का ख्याल रखना चाहिए, हेलमेट, गले में कोई मफलर या वो जो तारें आ गई हुई हैं आजकल बाइक्स के आगे लगाने के लिए। कल बल्कि मैंने एक देखा, होंडा सिविक जा रही थी, उसकी सनरूफ खुली हुई थी और उसके अंदर से दो बच्चे बाहर निकल के और सारा रास्ता मेरे आगे आगे ना तकरीबन पंद्रह बीस मिनट वो बच्चे बाहर सर निकाल के खड़े हुए थे। और मैं सोच रहा था इनके लिए भी कितना डेंजरस है कि अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई डोर आ जाए और इनके इधर मतलब खुदा ना खास्ता फिर जाए, तो मेरे जहन में आया, लेकिन it was faster as compare to my bike. मुझे मौका तो नहीं मिला उस बंदे को कहने का, लेकिन मैंने मैसेज के थ्रू मुनासिब समझा कि मैं बताऊँ ताकि लोग इस मामले में भी थोड़ा सा अवेयर हो जाएं। अल्लाह ताला हम सब के बच्चों की और हम सब बड़ों की भी हिफाजत फ़रमाए नागहानी आफत से और इस किस्म की अमवात से। बाकी है कि मैसेज है आप सब लोगों के लिए कि ठीक है, तफरीह के बहुत सारे तरीके होते हैं और बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं। ये मतलब मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थाट हैं। एक कहता है जी बिल्कुल बंद कर दी जाए, एक कहता है जी चलती रहे, एक कहता है कंट्रोल माहौल में चलती रहे। लेकिन जब कंट्रोल माहौल में होता एक आधा वाक़या ही है, लेकिन जब नहीं कंट्रोल होता, आप लोग बात नहीं मानते, अवाम जब बिल्कुल ऐसे जो है ना बेकाबू हो जाती है, तो फिर ऑब्वियसली उनको परमानेंट बैन ही, Pakistan में तो हाल ही है ना हर चीज़ का कि मुस्तकिल बैन कर दो। कंट्रोल हम नहीं कर सकते, इसके बारे में लॉ मेकिंग हम नहीं कर सकते, कर सकते हैं तो लॉ एनफोर्समेंट हम नहीं कर सकते, बस बैन कर दो, तो वो बैन करवा देते हैं। लेकिन बहैसियत कौम ये हमारा फ़र्ज़ बनता है, हमें कोई ऐसा बंदा जाता हुआ नज़र आए जो इस किस्म की डोर यूज़ कर रहा है या इस तरह लूट रहा है या इस तरह जो है चीज़ डोरें खींच रहा है जो ब्लाइंड एंड नज़र ही नहीं आ रही, कहीं दीवार के परे से आ रही है डोर और बच्चा बस खींचता जा रहा है, ये बहुत गलत बात है। वो क्या पता किसी की गर्दन काट रहा हो परली तरफ से। तो हमें अवेयरनेस करनी चाहिए और अपने बच्चों को मना करना चाहिए इस चीज़ से। आजकल तो यह पीछे कुछ अर्सा पहले पुलिस ने छापे मारने शुरू किए थे कि जिस छत से पतंग उड़ रही हो वहाँ के जो है ना बंदे को गिरफ़्तार करके ले जाएंगे, चाहे वालिद होगा चाहे जो भी होगा। लोगों ने अपने हमसायों की छतों पे जाके उड़ानी शुरू कर दी थी बच्चों ने। मतलब ये हमारा लेवल है and nobody is stopping them, ठीक है, nobody is reporting them. तो इसको हमने मतलब अपने आसपास वालों की हम इसलाह कर दें, मेरा ख़्याल है ये काफ़ी है। और इससे ही आहिस्ता आहिस्ता काफ़ी हद तक अवेयरनेस आ जाएगी। शुक्रिया, अपना ख़्याल रखिएगा, अपने गिरदो नवाह सबका ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।